Hello students, welcome to my YouTube channel Neo Classes Halsi. तो आज हम लोग क्लास 10 Sanskrit के कुछ Objective Questions देखेंगे जो कि शास्त्राकारा चैप्टर से लिए गए हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि भारतवर्षे केषां महती परंपरा श्रूयते। भारतवर्ष में किसकी महत्व की परंपरा सुनी जाती है? पुस्तक, ग्रंथ, शास्त्र या स्वतंत्र या स्वतंत्र ग्रंथ का नाम। तो कहा गया है कि भारत में शास्त्रों की परंपरा पुराने समय से सुनी गई है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि छात्राः कस्य अभिवादनम कुर्वन्ति। छात्र किसका अभिवादन करते हैं? शिक्षक शिक्षक का, छात्र का, बालक का या राजा का? नृप, नृप मतलब होता है क्या? राजा होता है। तो कहा गया है कि छात्र जो है वह शिक्षक का अभिवादन करते हैं जब शिक्षक वर्ग में आते हैं, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि कक्षाया का प्रविशति, कक्षा में कौन प्रवेश करते हैं? शिक्षक, छात्र, प्राचार्य या लिपिक? तो शिक्षक प्रवेश करते हैं, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि वेद रूपम शास्त्रम किम भवतु। वेद के रूप में शास्त्र कैसा होता है? अनित्य होता है, नित्य होता है, क्षण भंगुर होता है या ईश्वरम होता है? तो वेद के रूप में जो छात्र, जो शास्त्र होता है वो क्या होता है? नित्य होता है, ऑप्शन नंबर बी। कहा गया कृषि विज्ञानम केन रचितम। कृषि विज्ञान किसने लिखा है? तो राधा रमन महोदय या चाणक्य या पराशर या वराहमिहिरस्य। तो जो कृषि विज्ञान है वह पराशरन की रचना है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि पाणिनि कृतम किम अस्ति। पाणिनि के द्वारा क्या लिखा गया? निरुक्त, छंद या व्याकरण या कल्प? तो पाणिनि के द्वारा लिखा गया है क्या? व्याकरण, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षा डैश बोधयति। शिक्षा किसका बोध कराता है? वेदार्थ, वेदों का अर्थ का, या उच्चारण प्रक्रिया या सूत्र या प्रकृति प्रत्यय? तो शिक्षा जो होता है वह उच्चारण प्रक्रिया का बोध कराता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि कर्मकांड ग्रंथ का अस्ति। कर्मकांड ग्रंथ कौन है? कल्प है, वेद है, छंद है या दुर्गा सप्तशती है? तो कल्प जो है वह कर्मकांड ग्रंथ है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि शास्त्रम किम भवति, है ना। कहा गया है शास्त्रम किम भवति ज्ञान शासकम विषय अध्ययन कर्तव्यम। शास्त्र क्या होता है? तो शास्त्र जो है वो ज्ञान के शासक का नाम है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि वेदांगानि कति संति। वेदांग कितने हैं? सात, आठ, षड, छः, पंच या पाँच? सात, आठ, छः या पाँच। तो वेदांग की संख्या कितनी है? छः। और वेद कितने हैं? अगर वेद पूछेगा तो वो कितना बताएंगे? चार।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शास्त्रम नित्यम भवतु, शास्त्र नृत्य रूप से कैसा होता है, किस रूप में होता है? ईश्वर स्वरूप, ज्ञान स्वरूप, वेद रूप या शिव रूप? तो यह वेद के रूप में होता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि शास्त्रकारा पाठ किस, शास्त्रकारा पाठ किस शैली में है? तो ये प्रश्न उत्तर के रूप में है, ऑप्शन नंबर बी। जो छात्र है वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं और फिर जो शिक्षक है वो उन सभी सा, सारे सवालों का क्या कर रहे हैं, जवाब दे रहे हैं। विशाल संस्कृत साहित्य किसके द्वारा संवर्धित है? कवित्रियों, शास्त्रकारों, कवियों और फिर शास्त्रकारों के द्वारा या कलाकारों के द्वारा? तो option number C right answer हो जाएगा, कवियों और शास्त्रकारों के जरिए ये संस्कृत साहित्य जो है वो संवर्धित है। अगला क्वेश्चन है कि शास्त्र मानवों को किसका बोध कराता है? कर्तव्य का, कर्तव्य अकर्तव्य का, मंतव्य का, हर्तव्य का। तो ये मनुष्य को उसके कर्तव्य और अकर्तव्य दोनों का बोध कराता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, पिंगल रचित है। पिंगल रचित क्या है? छंद है, निरुक्त है, कल्प है या व्याकरण है? तो पिंगल रचित क्या है? छंद है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि वेदांत दर्शन के प्रवर्तक कौन है? वेदांत दर्शन के प्रवर्तक कौन है? यास्क, गौतम, बादरायण या कनाद? तो वेदांत दर्शन के है कौन? कनाद। क्वेश्चन है कि वराहमिहिर द्वारा रचित है आचार संहिता, विचार संहिता, बृहद संहिता या मंत्र संहिता? तो वराहमिहिर द्वारा रचित कौन सा है? बृहद संहिता, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि आर्यभट्टियम किसकी रचना है? पराशर, चरक, सुश्रुत या आर्यभट्ट की? तो आर्यभट्टियम आर्यभट्ट के द्वारा लिखा लिखी गई है, ऑप्शन नंबर डी। कहा गया निरुक्त का क्या कार्य है? तत्वार्थ बोध, वेदार्थ बोध, कर्तव्य बोध या राष्ट्र राष्ट्रबोध? तो जो निरुक्त है उसका उसका अर्थ है वेदार्थ बोध, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि न्याय दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो न्याय दर्शन के प्रवर्तक कौन है? गौतम, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि मीमांसा दर्शन किसके द्वारा प्रणीत है? पतंजलि, जैमिनी, कपिल और बादरायण। तो जो मीमांसा है वह जैमिनी के द्वारा लिखा गया है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य का कर्तव्य तथा अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? शास्त्र, शस्त्र, संगीत, नृत्य। तो कर्तव्य अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? शास्त्र, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि वेदांग कितने हैं? दो, तीन, छह, पाँच। तो वेदांगों की संख्या कितनी है? छह है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि लगधर रचित ग्रंथ है। लगधर रचित ग्रंथ है कल्प, ज्योतिष, बृहद संहिता या योग दर्शन। तो लगधर रचित ग्रंथ है ऑप्शन नंबर बी, ज्योतिष। अगला क्वेश्चन है कि शास्त्र होता है ज्ञान का शासक, विषय, अध्ययन या कर्तव्य। तो ज्ञान शास्त्र जो होता है वह ज्ञान का शासक का नाम है। और पाश्चात्य देशों में एक, एक क्वेश्चन और है कि पाश्चात्य देश जो है, पाश्चात्य देश में जो ज्ञान शास्त्र है, शास्त्र है उसको अध्ययन विषय कहा गया है। ये भी याद रखने वाला चीज है कि पाश्चात्य देशों में शास्त्र को क्या कहा गया है, तो शास्त्र को अध्ययन विषय कहा गया है। ठीक है, चलिए तो इस तरीके से आज हम लोगों ने शास्त्रकारा चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.